हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपको मेरे यूट्यूब चैनल पे। इस वीडियो में हम आपको बताएंगे नोबेल पुरस्कार से जुड़ी कुछ महत्वपूर्ण तथ्य और साथ ही ये बताएंगे कि 2020 में नोबेल पुरस्कार किनको किनको मिला है और ये किन क्षेत्र में मिला है और वे किस देश के निवासी थे। तो वीडियो पूरा अंत तक देखिएगा। चलिए वीडियो शुरू करते हैं। सबसे पहले पर बात करें नोबेल शांति पुरस्कार के बारे में, तो नोबेल शांति पुरस्कार सबसे पहले यहाँ पर मिला है वर्ल्ड फूड प्रोग्राम को। तो ये 2020 का जो है नोबेल शांति पुरस्कार वर्ल्ड फूड प्रोग्राम को दिया गया है और ये इसलिए दिया गया है क्योंकि जो युद्ध क्षेत्र हैं, युद्ध क्षेत्र में जाकर के ये वर्ल्ड फूड प्रोग्राम काम करती थी। आगे यहाँ पर बात करें कि नोबेल पुरस्कार विजेता फिजिक्स के बारे में, तो फिजिक्स में जो है तीन लोगों को मिला है। यहाँ पर तीन लोगों क्या कौन कौन है आइए जानते हैं। वो तीन लोग हैं, सबसे पहले यहाँ पर है रोजर पेनरोज। रोजर पेनरोज जो है इनका जन्म 1931 में हुआ था और ये यूके के हैं और इनको जो है नोबेल फिजिक्स के क्षेत्र में ये पुरस्कार मिला है। आगे यहाँ पर बात करें तो रिनहार्ड गेजल को यहाँ पर ये पुरस्कार मिला है, ये जर्मनी के हैं। और यहाँ पर बात करें एंड्रिया एंड्रिया धेज, इनको भी मिला है फिजिक्स के क्षेत्र में। आगे यहाँ पर बात करें कि साहित्य का नोबेल 2020 किन्हें मिला है, तो ये लुइस ग्लॉक को मिला है। लुइस ग्लॉक जो है एक हॉट टॉपिक लिखी थी, उसके क्षेत्र में जो है इनको साहित्य का नोबेल मिला है और ये जो है यूएसए के निवासी हैं। लुइस ग्लॉक जो है ये यूएसए के निवासी हैं। यहाँ पर आगे बात करें कि रसायन विज्ञान नोबेल पुरस्कार 2020 के बारे में, तो रसायन जो रसायन के क्षेत्र में मिला है उनको मिला है इमैनुएल कारपेंतिये को और जो दूसरा है वो है जेनिफर डडोना। इमैनुएल कारपेंतियो और जेनिफर डडोना, इसको आप अच्छे तरीके से याद कर लिए, इमैनुएल कारपेंतियो और जेनिफर डडोना। तो यहाँ पर बात करें जेनिफर डडोना को, तो ये यूएसए के निवासी हैं और इमैनुएल कारपेंतियो को तो ये फ्रांस के निवासी हैं। यहाँ पर बात करें नोबेल पुरस्कार चिकित्सा के क्षेत्र में, तो चिकित्सा के क्षेत्र में तीन लोगों को दिया गया है। यहाँ पर तीन लोगों की बात करें उसमें है हार्वे जे ऑल्टर जो अमेरिका के निवासी हैं, माइकल ह्यूटन वो ब्रिटिश के निवासी हैं। आगे बात करें यहाँ पर चार्ल्स एम राइस, ये अमेरिका के निवासी हैं। तो नोबेल पुरस्कार जो है ये चिकित्सा के क्षेत्र में तीन लोगों को दिया गया है। आगे यहाँ पर बात करें तो अर्थशास्त्र के क्षेत्र में, अर्थशास्त्र के क्षेत्र में भी दो लोगों को मिला है नोबेल पुरस्कार। यहाँ पर बात करें पॉल आर मिलग्राम और दूसरा है रॉबर्ट बी विल्सन। यहाँ पर बात करें रॉबर्ट बी विल्सन, ये यूएसए के निवासी हैं। रॉबर्ट बी विल्सन ये यूएसए के निवासी हैं। और यहाँ पर बात करें पॉल आर मिलग्राम, तो ये जो है यूएसए के, दोनों जो है यूएसए के निवासी हैं। तो आ, वीडियो के अंत में हम आपको बताते हैं कुछ महत्वपूर्ण तथ्य, ये क्यों दिए जाते हैं, कैसे दिए जाते हैं और कब से ये शुरू हुआ। आइए चलते हैं।
सबसे पहले यहाँ पर बात करें तो भौतिकी, रसायन, चिकित्सा, शांति, साहित्य और अर्थशास्त्र में हर साल नोबेल पुरस्कार दिए जाते हैं। ये पुरस्कार हर साल 10 दिसंबर को छः विषयों में दिए जाते हैं और ये जो है अल्फ्रेड की पुण्यतिथि इस दिन है और इसी दिन पर जो है ये पुरस्कार दिया जाता है। चार विषयों में पुरस्कार Royal Swedish Academy of Science देती है और स्वीडन का सेंट्रल बैंक, अर्थशास्त्र और नॉर्वेजियन नोबेल कमेटी शांति का अवार्ड देती है। यहाँ पर बात करें 1988 में अल्फ्रेड के भाई लुडविग की मौत हुई थी और फ्रांस के एक अखबार ने गलती से छाप दिया था कि the merchant of death is dead. इससे अल्फ्रेड काफ़ी दुखी हुए। उन्होंने अपने मौत को एक साल पहले वसीयत में संपत्ति का ट्रस्ट बनाने को कहा और अठारह सौ छियानवे में नोबेल फाउंडेशन का स्थापना किया और यहाँ पर 1901 से हर साल जो है ये नोबेल पुरस्कार दिया जाता है और 2019 तक जो है पाँच सौ संतानवे बार 950 व्यक्तियों को जो है ये पुरस्कार मिल चुका है। आगे यहाँ पर बात करें फ्रांस की मैरी क्यूरी को पति पियरे क्यूरी के साथ फिजिक्स का नोबेल दिया गया और रेडियम की खोज के लिए उन्हें जो है रसायन का अवार्ड मिला था। आगे यहाँ पर बात करें भारत भारतीय मूल के लोगों में रविन्द्रनाथ टैगोर को जो है साहित्य के क्षेत्र में मिला था इनको, सी वी रमन को भौतिकी के क्षेत्र में, एस चंद्रशेखर को भौतिकी के क्षेत्र में, यहाँ पर हरगोविंद खुराना को चिकित्सा के क्षेत्र में, बी एस नायपाल को साहित्य के क्षेत्र में, अमर्त्य सेन को अर्थशास्त्र के क्षेत्र में और अभिजीत मुखर्जी को अर्थशास्त्र के क्षेत्र में ये अवार्ड भारतीय मूल के वैज्ञानिकों को मिल चुका है। तो ये पुरस्कार जो है आपको बता दें कि 1901 से दिया जाता है और ये अल्फ्रेड के पुण्यतिथि के दिन ये जो है 10 दिसंबर को छह विषयों में यह पुरस्कार दिया जाता है। आपको बताता चले कि अल्फ्रेड नोबेल ने डायनामाइट की आविष्कार किया था। तो ये वीडियो आपको कैसा लगा कमेंट करके जरूर बताइए। अब इस वीडियो को अपने दोस्तों में शेयर कर दीजिए। चलिए थैंक यू.